Hello everyone, आज के दिन की जो हम शुरुआत करेंगे वो इस प्यारी सी रीडिंग के साथ करेंगे, ठीक है। आज मैं गाइडेंस दूंगी कि क्या होने वाला है, आप दोनों के एनर्जीज में क्या चल रहा है, ठीक है। बताने की कोशिश करूंगी कि आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो इस पर्सन से। तो चलिए रीडिंग को शुरू करेंगे आज। सबसे पहले तो मैं आपको गाइडेंस दे देती हूँ, ओवरऑल एनर्जी क्या है इस रिलेशनशिप की। Angel of love, magician and the mirror, the sun की एनर्जी, ब्रोकन हार्ट। देख लीजिए, ये आपके ना रिश्ते की ओवरऑल एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। सी, एक चीज़ मैं आपको बहुत अच्छी तरीके से क्लियर कर दूं, आप जितना ज़्यादा दूसरों से एक्सपेक्टेशन लगाओगे ना कि दूसरे आपकी जर्नी को समझेंगे, दूसरे आपकी मेहनत को समझेंगे, उसको सराहेंगे। आपको ये भी आता होगा बीच बीच में कि कोई मेरी तारीफ़ नहीं करता, मैंने इतनी मेहनत की, इतनी मुश्किल से सारा साम्राज्य खड़ा किया, या जितने भी मैंने स्ट्रगल्स देखी, लोग अप्रिशिएट नहीं करते क्योंकि लोग आपकी स्टोरी नहीं सुनते। कहावत है ना, nobody cares about your story until you win. ठीक है, अगर आप लाइफ में कुछ कर लेते हो या अचीव कर लेते हो तब लोगों को बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आ जाता है, क्योंकि वो देखते हैं ना कि you have won, है ना। तो लोग भी इस तरीके के हैं समाज में। मैं आपको ये एक सच्चाई बता दूं, आपको कड़वी लगेगी। देखिए, विनिंग और सक्सेस की भी अलग-अलग डेफिनेशन होती है सबके लाइफ में, ठीक है। अब मैं क्या कहना चाहती हूँ, मैं ये बोलना चाहती हूँ कि हो सकता है कि आपके लिए विनिंग कुछ और हो, हो सकता है मेरे लिए कुछ और है विनिंग की डेफिनेशन। फॉर एग्जांपल, मेरे लिए विनिंग की डेफिनेशन ये है कि शांति हो दिल में, सुकून हो और अंडरस्टैंडिंग हो, खुद के साथ बैठें, पर्सपेक्टिव हो अपना एक अलग, है ना। लोगों के जंजाल में ना फंसे, लोगों से एक्सपेक्टेशन ना रखे, ना ही उनके एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग चले। ये मेरा खुद का भी पर्सनल एक्सपीरियंस है कि आप जितना चाहे आपके माता-पिता भी हो, अगेंस्ट जाने के लिए नहीं बोल रही हूँ, लेकिन ये बात भी सत्य है, आपके अलावा आपकी प्रायोरिटीज़ को कोई नहीं समझेगा कभी भी। और अगर आप ये चीज़ समझ जाओगे ना, आप एक्सपेक्ट कर देना बंद कर दोगे, ठीक है। बहुत ज़्यादा एक डीप लर्निंग लेसन बता रही हूँ, आपको बस मान लेना है। ज़्यादा आप किसी से बोलोगे, देखो एक चीज़ देखो, कभी भी आप कितना भी किसी और को समझा लो, कितना भी उनसे डिमांड कर लो, कभी ऐसा हुआ है कि आपके बोलने का असर पड़ गया और वो सडनली चेंज हो गए और आपकी प्रायोरिटीज़ को समझने लग गए?
हुआ है कभी? येस या नो लिखो, येस लिखो या तो नो लिखो, मैं समझ जाऊंगी किस क्वेश्चन का आंसर है ये। नहीं ना, मान लो इस बात को। मैं भी जब आज सुबह सुबह उठी, मैं भी सोच रही थी कि फॉर एग्ज़ाम्पल मुझे पानी मिलता है वार्म, या कभी मैं खुद उठ के गर्म कर लेती हूँ। मैं भी सोच रही थी कि ये लोग समझेंगे, मतलब एक एग्ज़ाम्पल बता रही हूँ, ठीक है, ऐसा नहीं है कि वो लोग अगेंस्ट है, समझेंगे मुझे जल्दी से रीडिंग करनी है, फिर मुझे रीडिंग को अपलोड करने में टाइम लगता है, और फिर पूरे दिन का प्लान इतना पैक होता है, चाहे संडे हो, चाहे मंडे हो, चाहे सैटरडे हो, कुछ भी हो, people won't understand. You are the one जो जिसको उठ, फिर मैं खुद उठ के आई, मैंने खुद अपना सारा काम किया और मैं फिर रीडिंग करने के लिए बैठी हूँ। Nobody would understand your timing. आप कितने बिजी हो, आपको क्या क्या करना है, आपकी, आप नॉर्मल दिखते हो, आपकी लाइफ में कितना सारा कुछ है आपके सिर पे, कोई नहीं समझेगा। आपको काम करते जाना, आपको फ्री होना है, कोई भी नहीं समझेगा। और ये भी चीज़ है, जब तक आपसे फ़ायदा है लोग आपके आसपास रहेंगे, जब से उनको लगेगा कि इतना ज़्यादा काम नहीं है तो टच हटता जाएगा। तो ये चीज़ एक स्पेसिफिक मैसेज मुझे आपको देना था। ऐसा लग रहा है कि you are not loving yourself, ऐसा लग रहा है कि आप दूसरों से उम्मीद कर रहे हो कि वो आपको अप्रिशिएट करे, ये करे वो करे, समझ रहे हैं? अगर आपको कहीं जाना है घर से निकल के, लोग आपके लिए तैयारी करके नहीं देंगे, आपको खुद उठ के जाना पड़ेगा। तो आप अपनों से एक्सपेक्टेशन रख रहे हो और वो जो पूरी नहीं हो रही, आपको ऐसा लग रहा है कि नोबडी केयर्स फॉर यू, ऐसा लग रहा है ना उठ के। अब देखो the magician and the mirror, यहाँ पे एंजल्स ने आपको पावर दी है। एंजल्स आपको साफ बोल रहे हैं, बिल्कुल सामने सामने बोल रहे हैं कि ना आपके पास वो पावर है। जैसे कि हर इंसान के पास ना एक पावर होती है, कोई भी इंसान हो, किसी भी एज ग्रुप का हो, कहीं भी हो, कहाँ भी हो, मैं बता रही हूँ एक्स वाई जेड पूरे यूनिवर्स में एक पावर होती है, power of choice, power of decision. हमेशा आप ध्यान रखना, आप कितने भी मजबूर हो, आपके पास ना एक रास्ता नहीं होगा, कभी भी दो रास्ते होंगे हमेशा। आपको डिसाइड करना है कि आप कौन सा चुनते हैं। मैं सीधा उठी, मैं आई, मैं बैठ गई, मुझे पता है मेरे कितने मीटिंग्स हैं, मुझे यहाँ जाना है, मुझे वहाँ जाना है, जब तक एक काम फिनिश नहीं करूँगी दूसरा शुरू नहीं होगा। नोबडी वुड अंडरस्टैंड। भले ही मैं रात को बता के सोई हूँ सबको कि ये ये मेरा टाइम टेबल है, nobody gets up, nobody will help you. आप समझ रहे हैं? मैं एक रियल लाइफ का, आपको लगता होगा कि मैम की लाइफ में सब पर्सन परफेक्ट है, नहीं, मेरी लाइफ में, आपकी लाइफ में, एक्स वाई जेड की लाइफ में, थर्ड पार्टी की लाइफ में, किसी की भी लाइफ में कुछ भी परफेक्शन नहीं है। मैं आपको रिलेट करके बता रही हूँ चीज़ें ताकि आप इस बात को समझ सको, क्योंकि हो सकता है कि अगर मैं ना बताऊँ आप सुन के भूल जाओ, है ना।
मैजिशियन इन द मिरर, आपके पास पावर है। देखो यहाँ पे कैसे दो डिसीजन है आपके पास, ठीक है। नंबर 53 आया है, इनके पास वाटर भी है, इनके पास फायर भी है, ठीक है। अगर आप हमेशा फायर वाली एनर्जी में रहोगे तो आप हमेशा अपना नुकसान करोगे, लेकिन आप फिर भी कामली सोचोगे यार चीज़ तो मेरी है, मैं ही करूँ तो मैं ही जल्दी फ्री हो जाऊँ, मेरे सिर से हटे चीज़, कोई नहीं आने वाला आपके लिए। इस चीज़ को कहीं लिख लीजिए, you are for yourself. भूख लगे प्यास लगे सब कुछ आपका है, आपके लिए है। कोई आपकी प्रायोरिटीज़ को नहीं समझेगा, हर कोई अपनी प्रायोरिटी को समझता है। Same with your person, they are broken right now, ठीक है, they are broken right now, they are crying right now. और आपको रीडिंग देख के ऐसा लग रहा होगा कि अगर वो ब्रोकन है, क्राइंग है, मैं क्या करूं। एक पल था मेरी लाइफ में जब मेरा भी यही हाल था, जबकि इससे बदतर, बद से बदतर हुआ था मेरे साथ। मेरे लिए तो कोई नहीं आया था। लग रहा है ना आपको कि मेरे लिए तो कोई नहीं आया, मेरे लिए तो ऐसा कोई नहीं खड़ा हुआ था, मेरे बारे में तो ऐसा किसी ने नहीं सोचा। Then why would I think about them? मैं क्यों सोचूं उनके बारे में? क्योंकि आपके मन में भी आ रहा होगा कि अगर कोई सफ़र कर रहा है तो करने दें। मैंने भी बहुत सफ़र किया है और कहीं ना कहीं आप भी चाहते थे कि वो पेन ना आपके पर्सन तो महसूस कर रहे हैं और वो महसूस करें जो आपको महसूस हुआ है। ये देखो, ये सन की एनर्जी है। मैं बता देती हूँ इस रीडिंग में, self love is not selfish, ठीक है, self love is never selfish. ये चीज़ आप जान लो, ये मैंने आपको बोल दिया है, ठीक है ना। आप अपनी लाइफ में जो चीज़ कर रहे हो सही डायरेक्शन में बढ़ रहे हो। इनफैक्ट मैं देख रही हूँ आप अपने आप को प्रायोरिटी बना रहे हो। आपके पर्सन आपकी लाइफ में बहुत शांति देख रहे हैं। आपके पर्सन को ऐसा लग रहा है कि उनके जाने के बाद से आपकी लाइफ में बहुत कामनेस आ गई है। ऐसा लगता है जो कचरा है, जो कूड़ा है, वो अपने आप हट गया है। बिल्कुल आपके पर्सन को ऐसा ही लग रहा है। ये रियलाइज़ कर रहे हैं कि इनकी लाइफ में ना, आपकी लाइफ में कोई जगह नहीं है इनकी, कोई भी जगह नहीं है। और ये बात सच भी है। क्यों किसी के पीछे आप पड़ रहे हो, जबकि एंजल ऑफ लव वाला कार्ड आया है कि you are not loving yourself. अपने आप को वो प्यार, अपने आप को वो पोजीशन नहीं दे रहे जो आप सामने वाले पर्सन को दे रहे थे। जितना आप उनको समझाने में लगाते थे ना, और जितना आप उनको माफ़ करते थे, आप खुद को माफ़ करके देखो। आपका जन्म सिर्फ इस रिलेशनशिप के आसपास घूमने के लिए नहीं हुआ है। द सन की एनर्जी इज़ लाइक, आप जब से अकेले हो, जब से आपने खुद का साथ पकड़ा है, जब से आपने खुद को जानना शुरू किया है, देखो आपकी इमोशनल वीकनेस क्या है, स्ट्रेंथ क्या है, उसके अनुसार काम करो। नंबर 9, नंबर 1, नंबर 53 और नंबर 49, 49 यहाँ पे आ गया है, ठीक है। चारों तरफ आपके प्रॉस्पेरिटी दिख रही है और ऐसा लग रहा है कि बहुत लोग, I don't know why, बहुत लोग सेल्फ केयर में पर्सनल पर्सनल चीज़ों पे ध्यान दे रहे हैं, जैसे कि एक्सरसाइज हो गया, वर्कआउट हो गया। कुछ लोग बाल भी लंबे कर रहे हैं, पता नहीं मुझे ऐसा लग रहा है बालों पर ध्यान दे रहे हैं। और ऐसा लग रहा है पहनावे पे कुछ ना कुछ चेंज कर रहे हैं, कॉन्फिडेंट महसूस कर रहे हैं। कुछ लोग जल्दी सोने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे, है ना। कुछ लोग पानी पीने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि आप प्रायोरिटाइज कर रहे हो अपनी चीज़ों को, ठीक है। और आपके पर्सन इस समय बिल्कुल ही फिल्दी हालत में है। ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन जा जा के अपनी हालत को बता रहे हैं सबके पास। ये पर्सन जा जा के सभी लोगों को बता रहे हैं कि ऐसा हुआ है, वैसा हुआ है, मेरे साथ बहुत बुरा हुआ है। मुझे लगता है कि ये अपना दुखड़ा गा रहे हैं अभी सबके सामने, क्योंकि इनका दिल टूटा हुआ है। और हो सकता है कि ये चीज़ बोल रहे हैं कि मेरे साथ अच्छा नहीं हुआ, मेरे साथ बहुत बुरा हुआ, ईश्वर ने बहुत गलत किया, ये सारी चीज़ें इनके मन में चल रही है। ऐसा लग रहा है कि इनको देख के कि इनके साथ हुआ है इनजस्टिस, ठीक है, इनके साथ हुआ है इनजस्टिस। इसी वजह से तो इस समय ये पर्सन अपना दुखड़ा गाने में इतना इन्वॉल्व है, इतना बिजी है कि इसीलिए तो आप दोनों के बीच में अभी कोई कांटेक्ट नहीं हो रहा, दूरी बना रहा है, क्योंकि ये अभी टारगेट पे है, मतलब विक्टिम मेंटालिटी में है। और सबसे ज़्यादा इनको ये भी लग रहा है कि आपकी हीलिंग हो रही है, ठीक है, पर ये person they are left out, उनकी हीलिंग नहीं हुई है। हीलिंग होनी दूर की बात है, उनकी हीलिंग शुरू भी नहीं हुई है। ये डिफरेंस है आप दोनों की एनर्जी में इस समय, ठीक है ना। अधूरा सा महसूस कर रहे हैं, दिल रो रहा है। एक तरफ तो इनका प्यार इनके हाथ से गया, प्लस प्यार की वजह से खुद को मतलब ठुकराया हुआ महसूस कर रहे हैं। ऐसा लगता है कि बेइज्जती हो गई है, ठीक है ना। तो इस रीडिंग को यहीं तक रखते हैं, बताइएगा कैसी लगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अरे न्यू लिंक रीडिंग का लिंक है, उसको देखा कीजिए, फ्री है, उस पर क्लिक करके जाइए, आप बहुत कुछ मिस कर रहे हैं, ठीक है। मिलूंगी अगली रीडिंग में। Take care, bye bye, God bless you, thank you.